ओम शांति दोस्तों। वेलनेस हम सभी चाहते हैं कि तो उसके लिए कुछ करना पड़ता है। कोई भी चीज़ ऐसे अवेलेबल नहीं होती है। हेल्दी शब्द जो है दो शब्दों से बना है, Heal प्लस दाई, अर्थात Heal दाई सेल्फ, अर्थात सारे विश्व में सिर्फ एक ही व्यक्ति है आप जो आपको Heal कर सकता है, जो आपको स्वस्थ बना सकता है, जो आपको खुशनुमा जीवन दे सकता है, वो कौन है? वो कोई डॉक्टर नहीं है, आपके माता पिता नहीं है, आपके पति पत्नी या बच्चे नहीं है, भगवान भी नहीं है, वो सिर्फ आप हैं। आपको स्वस्थ बनना है, खुशनुमा रहना है, ये आपके हाथ में है। और अगर आपको हेल्दी रहना है, हेल्दी शब्द दो शब्दों से बना, जैसे मैं आपको बताया कि तो हिंदी में उसको स्वस्थ कहते हैं, और स्वस्थ शब्द दो शब्दों से बना है। स्व का मतलब है इनर सेल्फ, अर्थात अंदर वाला मैं, बाहर वाला मैं नहीं, ये शरीर नहीं, सॉइल नहीं, अंदर वाला मैं। और अस्थ माना स्थित या कॉन्शियस, तो स्व मीन्स soul, स्था मीन्स कॉन्शियस। तो हेल्दी का मतलब क्या हुआ? हेल्दी माना हुआ आत्मिक स्थिति में स्थित या soul कॉन्शियस। आपने कविता भी सुनी हुई, बचपन में गाई भी होगी सभी ने, Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are. इस कवि ने यही आज से कोई साढ़े चार सौ पाँच सौ साल पहले इस कवि ने यही कहने की कोशिश की है, जब तक कि सितारा यहाँ चमकता है, सब कुछ इस शरीर में ठीक कार्य करता है, आंखें भी देख पाती हैं, कान से सुन भी पाते हैं, मुख से बोल पाते हैं, हार्ट चलता है, सांस चलता है, पेट में खाना पचता है, हम चलते फिरते हैं, क्योंकि जैसे ही सितारा निकल जाता है सब कुछ बंद हो जाता है। तो वही सोचता है कैसे सितारा, सब कुछ छोटा सितारा सब कुछ कैसे वो चलाता है, इसलिए वो वंडर करता है, आश्चर्य लगता है उसको। और फिर एक, एक दो लाइन में और क्या बोलता है, up above the world so high like a diamond in the in the sky. कहता है एक सितारा और है जो सदा चमकता रहता है, ये सितारा टिमटिमाता है, ट्विंकल करता है, वो सदा चमकता है, जो कि हीरे जैसा है, डायमंड जैसा है, और वो सूर्य चांद तारों से भी पार, नॉट इन द स्काई पर अबाउ द स्काई है। तो ये आत्मा जो है सात गुणों का पुंज है, सात एनर्जी का पुंज है, और परमात्मा सात एनर्जी का पावर हाउस है। और तीसरी बात जो है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है मल्टी डायमेंशनल अप्रोच।
जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया कि हमें इंसान कोई Boady नहीं है, पहले आत्मा है, फिर मन है, फिर तन है, soul mind Boady. तो पहले हम आत्मा को सुबह सुबह उठते ही nourish करें, आठ बजे तक मन को पॉजिटिव रखें और फिर Boady के लिए दिन में हम सही भोजन खाएं, low fat high fibre vegetarian diet, जिसको हम कहेंगे शुद्ध सात्विक आहार। शुद्ध भोजन हो, शुद्ध मन से, पवित्र मन से भोजन बनाया जाए, परमात्मा की याद में बनाया जाए और सात्विक सात गुणों को बढ़ाने वाला भोजन बनाया जाए और उसी उसी रूप में खाया जाए, शुद्ध मन से खाया जाए। और शुद्ध सात्विक सैर, हमारी सैर भी कैसी हो, शुद्ध मन से हो, सातों गुणों का अभ्यास करते मेडिटेटिव वॉक हो और साइलेंस में वॉक हो। और फिर शुद्ध सात्विक नींद, सोने के पहले अपन मन को शुद्ध कर लें ताकि आपको गहरी नींद आए, सपने कम आए, और उसके लिए मन को एक लेटर लिख करके शुद्ध कर लें, तो दो मिनट Meditation करके सो जाएं तो देखेंगे आपकी नींद बहुत अच्छी आएगी। और फिर अगर आपको दवाई की आवश्यकता है वो भी आप रोक करके ना लें, शुद्ध सात्विक मन से लें तो देखेंगे आपकी दवाई कई गुना, चार पाँच गुना अच्छा फ़ायदा करेगी। तो आज के लिए मैं समझता हूँ इतना ही। आप इसको, इस बात को आज समझिएगा कि कैसे हमको Heal दाई सेल्फ, स्वस्थ और मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के साथ कैसे जीना है। और आप देखेंगे आज आप अच्छा महसूस कर, सोने के पहले लेटर जरूर लिखिएगा एक परमात्मा के नाम, सुबह से लेकर आज सारा दिन में क्या गलतियां हुई आप उनको बताइएगा, और फिर दो मिनट Meditation करके सोइएगा तो आपको अच्छा लगेगा, नींद गहरी आएगी और फिर अगले दिन सुबह फ्रेश होकर उठेंगे। इसी के साथ आज हम पूरा करते हैं। ओम शांति।